अभिवादन स्वीकार कीजिए दोस्तों नासिर का। दोस्तों, स्कूल के एग्ज़ाम्स चल रहे हैं और कुछ स्कूल में एग्ज़ाम्स हो चुके हैं, छुट्टियाँ लग चुकी हैं, वेकेशंस पर लोग जा चुके हैं या तैयारी कर रहे हैं। तो छुट्टियों में आजकल बच्चों को बहुत सारे प्रोजेक्ट्स दिए जाते हैं, असाइनमेंट दिया जाता है। तो चेन्नई के एक स्कूल ने अपने बच्चों को जो छुट्टियों में असाइनमेंट दिया ना, वो पूरी दुनिया में वायरल हो रहा है। वजह बस इतनी है कि उसे बेहद सोच समझकर बनाया गया है। इसे पढ़कर एहसास होता है कि हम वास्तव में कहाँ आ चुके हैं और अपने बच्चों को क्या दे रहे हैं। Annai Violet matriculation and higher secondary school ने बच्चों के लिए नहीं बल्कि पेरेंट्स के लिए भी होमवर्क दिया है, जिसे हर एक पेरेंट को पढ़ना चाहिए। उन्होंने लिखा कि पिछले दस महीने आपके बच्चों की देखभाल करने में हमें अच्छा लगा। आपने गौर किया होगा कि उन्हें स्कूल आना जाना बहुत अच्छा लगता है। अगले दो महीने उनके प्राकृतिक संरक्षक यानी आप उनके साथ छुट्टियां बिताएंगे। अब आपको कुछ टिप्स दे रहे हैं हम, जिससे ये समय उनके लिए उपयोगी और खुशनुमा साबित हो। तो आपको सिंपल ये करना है कि अपने बच्चों के साथ कम से कम दो बार खाना ज़रूर खाएं। उन्हें किसानों के महत्व और उनके कठिन परिश्रम के बारे में बताएं और उन्हें बताएं कि आप अपना खाना बेकार ना करें। खाने के बाद उन्हें अपनी प्लेटें खुद धोने दें। इस तरह के कामों से बच्चे मेहनत की कीमत समझेंगे। उन्हें अपने साथ खाना बनाने में मदद करने दें। उन्हें उनके लिए सब्जी या फिर सलाद बनाने दें। तीन पड़ोसियों के घर जाएं, उनके बारे में और जानें और घनिष्ठता बढ़ाएं। दादा दादी नाना नानी के घर जाएं, उन्हें बच्चों के साथ घुलने मिलने दें। ये एक बहुत अच्छा पॉइंट है दोस्तों, क्योंकि अक्सर अब ये देखा गया है कि लोग दादा दादी नाना नानी के घर जाना पसंद नहीं करते, बल्कि हिल स्टेशन पर जाएंगे या कहीं कुछ और ऐसी जगह जाएंगे जहां उनका दिल लगेगा और वो कुछ उनकी ज़ुबान में अगर कहा जाए तो वो दुनिया को एक्सप्लोर करना चाहते हैं। लेकिन दादा दादी नाना नानी के घर ज़रूर जाएं, उनका प्यार और भावनात्मक सहारा आपके बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है। अच्छा, उनके साथ तस्वीरें लेना ना भूलें आप। उन्हें अपने काम करने की जगह पर लेकर जाएं, जिससे वो समझ सकें कि आप परिवार के लिए कितने महत्वपूर्ण हैं और कितनी मेहनत करते हैं। किसी भी स्थानीय त्योहार और स्थानीय बाजार को मिस ना करें। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट लगा मुझे कि अक्सर हम मॉल में आजकल जाने लगे हैं, बड़े-बड़े शॉप्स में और ब्रांडेड शॉप्स में जाने लगे हैं। जो छोटे-छोटे बाज़ार लगते हैं ना, अलग-अलग शहरों में, अलग-अलग गांव में अलग-अलग दिन लगते हैं, कभी संडे को लगते हैं, किसी दिन गुरुवार को लगते हैं, तो आप उनको वहाँ लेकर के जाएं, ख़रीदारी करें उनके साथ, उन्हें सिखाएं।
अपने बच्चों को किचन गार्डन बनाने के लिए बीज बोने के लिए प्रेरित करें। पेड़ पौधों के बारे में जानकारी होना भी आपके बच्चों के विकास के लिए ज़रूरी है। अपने बचपन और अपने परिवार के इतिहास के बारे में बच्चों को बताएँ। अपने बच्चों को बाहर जाकर खेलने दें, चोट लगने दें, गंदा होने दें। कभी कभार गिरना और दर्द सहना उनके लिए अच्छा है। सोफे के कुशन जैसी आराम की ज़िंदगी आपके बच्चों को आलसी बना देगी। उन्हें कोई पालतू जानवर जैसे कुत्ता, बिल्ली, चिड़िया या मछली पालने दें। उन्हें कुछ लोकगीत ज़रूर सुनाएं आप, ताकि वो अपनी संस्कृति से जुड़े रहें। अपने बच्चों के लिए रंग बिरंगी तस्वीरों वाली कुछ कहानी की किताबें लेकर के आएं। अपने बच्चों को टीवी, मोबाइल फ़ोन, कंप्यूटर और इलेक्ट्रॉनिक गैजेट से दूर रखें। ये थोड़ा सा मुश्किल होगा, क्योंकि अब हम खुद उसके आदी हो रहे हैं तो हम अपने बच्चों को कैसे रोक पाएंगे। इन सब के लिए तो हालांकि उनके पास पूरा जीवन पड़ा है। उन्हें chocolates, jelly, cream cake, chips, gas वाले पेय पदार्थ जितने होते हैं ना, पफ्स जैसे बेकरी के प्रोडक्ट्स और समोसे जैसे तले हुए खाद्य पदार्थ देने से बचें। अपने बच्चों की आंखों में देखें और ईश्वर को धन्यवाद दें कि उन्होंने इतना अच्छा तोहफा आपको दिया। अब से आने वाले कुछ सालों में वो नई ऊंचाइयों पर होंगे। माता पिता होने के नाते ये ज़रूरी है कि आप अपना समय बच्चों को दें। दोस्तों, बच्चे वास्तव में इन सभी चीज़ों से दूर हैं। इस असाइनमेंट में लिखा एक एक शब्द ये बता रहा है कि जब हम छोटे थे तो ये सब बातें हमारी जीवन शैली का हिस्सा थीं, जिसके साथ हम खड़े हुए हैं। लेकिन आज हमारे ही बच्चे इन सब चीज़ों से दूर हैं, जिसकी वजह हम खुद हैं। कोशिश कीजिएगा, प्रयास करने में क्या हर्ज है, और अपना ख्याल रखिएगा।